Kidyaan सपनों की उड़ान।
प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब मजे में होंगे। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको बड़ी ही मजेदार सी कहानी सुनाने वाला हूं। तो मेरी कहानी सुनने के लिए एक जगह बैठ जाइए और मेरी तरफ ध्यान दीजिए। तो चलो मैं कहानी शुरू करता हूं। एक बार की बात है, एक जंगल में बहुत ही खूबसूरत सा और ताकतवर घोड़ा रहता था। वह घोड़ा बहुत तेज दौड़ता था, जिसका उसे गुमान था, और वह जंगल में बहुत तेज दौड़ता चला भी जाता था। एक बार जंगल में उसे एक छोटा सा स्नेल नजर आया। उस स्नेल को देखकर वह घोड़ा हंसने लगा, क्योंकि वह स्नेल बहुत ज्यादा धीरे धीरे चल रहा था। जब स्नेल ने घोड़े को हंसते हुए देखा तो स्नेल ने घोड़े से पूछा, अरे भाई, तुम क्यों हंस रहे हो? तो घोड़े ने जवाब दिया, मैं तुम्हारी रफ्तार देखकर हंस रहा हूं। कितने धीरे चलते हो तुम, तुम्हें देखते देखते तो पूरा दिन ढल जाएगा। और घोड़ा यह कहकर जोर जोर से हंसने लगा, जिस पर स्नेल को गुस्सा आ गया और उसने कहा, मैं जैसे भी चलूं तुम्हें क्या मतलब, अपने काम से काम रखो। तो घोड़े ने इस चीज पर स्नेल को एक चैलेंज कर दिया और बोला, सुनो दोस्त, ऐसी बात है तो क्या तुम मेरे साथ रेस लगाना चाहोगे? तो स्नेल ने घोड़े की यह बात सुनकर घोड़े से कहा, ठीक है, हम संडे के दिन रेस जरूर लगाएंगे, इसी जगह पर आ जाना। यह सुनकर घोड़ा वापस चला गया और स्नेल भी अपने बाकी दोस्तों के पास चला गया और बाकी स्नेल से जाकर यह बात बताई कि घोड़े ने स्नेल को रेस के लिए चैलेंज किया है। ऐसे में स्नेल के झुंड में बातचीत हुई और निर्णय निकला कि क्योंकि सब स्नेल एक जैसे नजर आते हैं, तो जंगल में जिस जगह जिस रास्ते से रेस होगी वहां पर थोड़ी थोड़ी दूर पर अलग अलग स्नेल खड़े हो जाएंगे और जैसे ही घोड़ा दौड़ना शुरू करेगा तो वो स्नेल हमेशा उस घोड़े को नजर आते रहेंगे, जिसकी वजह से घोड़ा घनचक्कर बन जाएगा। और ऐसा करके वह घोड़े को बेवकूफ बना देंगे और उसका घमंड भी तोड़ देंगे। और उन्होंने ऐसा ही किया। अब संडे का दिन आ गया था। घोड़ा रेस के लिए उसी जगह पर आया और स्नेल भी पहुंच गया। रेस शुरू हुई और शुरू होते ही घोड़ा बहुत तेज दौड़ पड़ा। जैसे ही घोड़ा बहुत तेज दौड़ा तो आगे स्नेल के झुंड में से एक दूसरा स्नेल उसे नजर आया। उसे देखकर वह हैरान हुआ कि स्नेल उससे आगे कैसे निकल गया और वो और तेज दौड़ने लगा। थोड़ी दूर निकलने के बाद उसे तीसरा स्नेल नजर आया। उसे देखकर घोड़ा और तेज दौड़ा। ऐसे ही रास्ते में उसे कई स्नेल नजर आए और घोड़ा दौड़ता रहा। कुछ देर बाद जब वह फिनिश लाइन पर पहुंचा तो वहां पर उसे पहले से ही स्नेल खड़ा नजर आया, जिसे देखकर घोड़ा थक गया और हांफता हुआ जमीन पर लेटकर बोला, चलो भाई, मैं हारा। और उसकी बुरी हालत देख स्नेल बहुत जोर जोर से हंसने लगा। <laughs> तो प्यारे बच्चों, इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि हमें अपने किसी हुनर पर कभी भी ज्यादा गुमान नहीं करना चाहिए और अक्ल से ज्यादा काम भी लेना चाहिए। उम्मीद करता हूं कि आपको ये कहानी पसंद आई होगी। आप सुनते रहिएगा Kidyaan, सपनों की उड़ान।